आज मुख्यमंत्री जी ने जो भाषण किया है यह शिवाजी पार्क का भाषण था यह कोई विदान मंडल का भाषण नहीं था जो मुद्दे उपस्तित किये गए उस पर एक भी बात उन्होंने नहीं कई ब्रश्टाचार के जो मुद्दे सामने आये ब्रश्टाचार के मुद्दों पर उन्होंने कुछ नहीं कहा एक भी ब्रश्टाचार के मुद्दे का वो जवाब ने दे पाए इस पूरे अधिवेशन में कुल मिलाकर सरकार ने किसी को भी रहत नहीं दी ना किसानों को दी, ना मजदूरों को दी, ना गरीबों को दी, ना मैलाओं को दी, ना युवाओं को दी, किसी को भी राहत नहीं मिली, और ये अधिवेशन पिल्कुल कोरा रहा, लेकिन सरकार के भरख्ताचार को हमने पुरुजोर उजागर किया, उसका जवाब सरकार नहीं इसकी वीडियो एविडेंस हमने सरकार को दिया उस्वर भी सरकार कोई काम नहीं कर रही है आज शिवसेना का चेहरा सब के सामने उसका नकाब पढ़ गया क्योंकि हमको अभी तक लग रहाता कि मुख्यमंत्री जी कुछ बोल नहीं रहे है तो उनके मन में अभी भी वो आग जिन्दा है जो डाओत के खिलाफ, दाओत के गुर्गों के खिलाफ, मुंबई के अप्राधियों के खिलाफ सालों से हमारे मन में जल रही है लेकिन आज ये बात पक्कि हो गई कि सत्ता के मंत्री श्री उद्धोछ ठाकरेजी ने दाओत से सवदा करने वाले उसके लोगों से सवदा करने वाले अपने मंत्री को भी बचाने का फैसला कर लिया है झाल झाल